नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कमल शर्मा और आपके Alice Blue के इस ऑफिशियल चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। और इस वीडियो में आज हम कवर करेंगे Nifty mid cap select index, जिसका ट्रेडिंग अभी फ्यूचर ऑप्शन में 24 जनवरी से शुरू होने वाला है। तो इस वीडियो में आपको इसके बारे में कंप्लीट जानकारी मिलेगी। तो अगर अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जिससे आगे आने वाले और अच्छे इन्फॉर्मेटिव वीडियो को आप मिस ना कर सकें। तो दोस्तों, जैसा कि एक्सचेंज ने सेबी के अप्रूवल के बाद में इन्फॉर्म किया है कि 24 जनवरी 2022 से फ्यूचर और ऑप्शन ट्रेडिंग स्टार्ट होगी Nifty mid cap select index में। जी हाँ दोस्तों, Nifty mid cap select index एक स्पेशल प्रकार का इंडेक्स है जो कि NSE ने लॉन्च किया है और इसमें फ्यूचर ऑप्शन की ट्रेडिंग भी 24 जनवरी 2022 से शुरू होगी। तो इस ये Nifty midcapindex है क्या, सेलेक्ट इंडेक्स क्या है, कैसे इसमें ट्रेडिंग हो पाएगी, किस तरह के Contract specification होंगे, इन सब चीज़ों को हम इस वीडियो में आपको आज कवर करके बताएंगे। तो सबसे पहले जानते हैं कि Nifty mid cap select index है क्या। Nifty mid cap select index जो होता है वो एक तरह से जो सबसे 25 लिक्विड mid cap stocks हैं उनको ट्रैक करता है। और ये स्टॉक्स कहाँ से निकाले गए हैं, जैसा कि निफ्टी में Nifty midcapindex होता है, nifty 50 mid cap index होता है, निफ्टी 100 mid cap index होता है और निफ्टी मिड कैप 150 इंडेक्स होता है। तो इन निफ्टी मिड कैप्स के 150 शेयरों में केवल से 25 जो सबसे लिक्विड mid cap stocks हैं उनको चूज करके ये Nifty mid cap select index बनाया गया है और जिनकी ट्रेडिंग आपको फ्यूचर और ऑप्शन में देखने को मिलेगी। ये जो स्टॉक्स इसमें सेलेक्ट किए गए हैं ये इनके मार्केट कैपिटलाइजेशन, इनके एवरेज डेली टर्नओवर और जो इनका फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन है, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए NSE ने सेलेक्ट किया है और उसके बाद ये Nifty mid cap select index बनाया है फ्यूचर और ऑप्शन में ट्रेडिंग के लिए। इसमें हम सबसे पहले ये जानते हैं कि जो अगर ये पूरा Nifty mid cap select index बना है तो इसमें 100% में सेक्टर का रिप्रेजेंटेशन किस तरह से। तो अगर आप इस स्लाइड में देख पा रहे होंगे तो इसमें आपको पता चल रहा है कि जैसे कि फाइनेंशियल सर्विसेज जो हैं ये इसमें करीब इनका वेटेज करीब 26.63% है। जन ऑटोमोबाइल के शेयर्स हैं जिनका परसेंटेज 13.21 है। Then industrial manufacturing, power, chemical, media, consumer goods, oil and gas, consumer services, textile, construction services, cement industries, यानी कि ये डाइवर्सिफाइड एक तरह का Nifty midcap select index है जो कि अपने आप में हर तरह की इंडस्ट्री को अपने साथ शामिल किया हुआ है और इसके हिसाब से ही इसमें ट्रेडिंग बनेगी। इसमें जो टॉप कंपनीज हैं अगर उनका मैं नाम लूँ तो उसमें सबसे पहले जैसे कि टाटा पावर करीब साढ़े सात परसेंट, एस आर एफ लिमिटेड सात percent, Zee entertainment, Voltas, Bharat electronics, Shriram transport, Trent, Page industry, AU small banks और गोदरेज प्रॉपर्टी इसमें मेन जो कंपनीज है जिनका वेटेज रहेगा इस Nifty midcap select index में और अगर मैं कंप्लीट लिस्ट की बात करूं जो 25 कंपनी है, तो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, इन पूरी 25 कंपनियों की लिस्ट हमने आपके सामने दी हुई है जो कि अलग-अलग सेक्टर से हैं। जैसा मैंने आपको बताया कि फाइनेंशियल सेक्टर का इसमें करीब 26% का वेटेज है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे AU small banks, Ashok Leyland, Balkrishna, Bharat electronics, Gujarat properties, Gujarat gas, IDFC first bank, LIC housing, Page industries, REC limited, SRF, Tata power, Ramco cement, Trent, Voltas Zee limited, यानी कि हर तरह की जो कंपनीज, हर एक इंडस्ट्रीज जो है, जो लीडिंग mid cap stocks हैं, उनको सेलेक्ट करके ये Nifty mid cap select index बनाया है NSE ने। और इसकी डेरिवेटिव ट्रेडिंग यानी कि फ्यूचर और ऑप्शन की ट्रेडिंग आगे आने वाले 24 तारीख से हमारे इंडेक्स, हमारे प्लेटफॉर्म्स पे देखने को मिलेगी। तो अब इसमें आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इसका कॉन्ट्रैक्ट किस तरह से होगा, कॉन्ट्रैक्ट के स्पेसिफिकेशन क्या हो सकते हैं। तो जैसा कि NSE ने बताया है कि इसके फ्यूचर और ऑप्शन जो अवेलेबल होंगे उनका जो टिक साइज होगा वो 5 पैसे का होगा, यानी कि 0.05, और कॉन्ट्रैक्ट का साइज होगा 75। जैसे कि हम देखते हैं nifty 50 के अभी अगर हम निफ्टी इंडेक्स की बात करें जहां हम ट्रेडिंग करते हैं फ्यूचर ऑप्शन में, तो वहां जो उनका लॉट साइज होता है 50 का होता है, बैंक निफ्टी का 25 का होता है। इसी तरह से इस मिड कैप निफ्टी का जो सिलेक्ट इंडेक्स का जो कॉन्ट्रैक्ट साइज होगा वो 75 शेयरों का होगा। उसके साथ में जो ट्रेडिंग साइकिल होगा वहाँ पे आपको 7 वीकली कॉन्ट्रैक्ट और 3 मंथली कॉन्ट्रैक्ट इसके अलावा देखने को मिलेंगे। और इसका जो एक्सपायरी होती है, जैसे कि अभी निफ्टी और बैंक निफ्टी के अंदर ट्रेड हो रहा है, वो हर गुरुवार को हमको उसकी एक्सपायरी देखने को मिलती है। उसी तरह से यहाँ पे हर ट्यूसडे को आपको एक्सपायरी देखने को मिलेगी और last Tuesday of every month जो होगा वो उसका एक्सपायरी मंथ होगा। जैसे कि हर गुरुवार जो लास्ट मंथ का होता है निफ्टी और बैंक निफ्टी के लिए हमारा एक्सपायरी का डे होता है। तो इसी तरह से लास्ट ट्यूसडे जो होगा वो हर मंथ का वहाँ पे एक्सपायरी का डेट होगा। और यहाँ पे जो आपको स्ट्राइक्स मिलेंगी वो मिलेंगी एक एटीएम की स्ट्राइक्स 30 ऊपर, उसके ऊपर आउट ऑफ the Mani's और 30 आपको उसके नीचे इन द मनी कॉन्ट्रैक्ट देखने को मिलेगी, यानी कि टोटल 61 स्ट्राइक्स आप एक टाइम पे वहाँ पे चूज कर सकते हैं। और स्ट्राइक्स का जो इंटरवल होगा वो करीब 50 के रेंज में होगा। जैसे कि निफ्टी देखते हैं या बैंक निफ्टी में आप देखते हैं 100 का होता है, nifty 50 का होता है, इसी तरह से इसके अंदर भी आपको 50-50 के स्ट्राइक्स या इंटरवल पे आपको स्ट्राइक चूज करने को मिलेंगी। ऑप्शन टाइप जो होगा वो यूरोपियन होगा और ये पूरी तरह से कैश सेटल्ड होगा। और इसमें आपकी जो क्वांटिटी फ्रीजिंग होगी वो 5500 क्वांटिटीज होगी, यानी कि 5500 से ज़्यादा आप एक बार में इसमें ट्रेड नहीं कर पाएंगे। तो ये पूरी स्पेसिफिकेशन हमने आपको बताई। और Nifty fit Nifty select mid cap index जो 24 ऑफ जैन से शुरू होने वाला है, तो अगर आप लोग बहुत ही पसंदीदा शेयर्स हैं आपके mid cap stock जो कि सबके पसंदीदा होते हैं, काफ़ी म्यूचुअल फंड्स जो मैनेजर्स होते हैं वो mid cap stocks से रिलेटेड अपने म्यूचुअल फंड्स की स्कीम्स भी बनाते हैं और उनमें ट्रेड करते हैं, तो उन सभी के लिए बहुत ही अच्छा एक इंडेक्स डेरिवेटिव ट्रेड शुरू होने वाला है, जहां आप फ्यूचर में भी ट्रेड कर पाएंगे और ऑप्शंस में भी ट्रेड कर पाएंगे। और अगर आप फ्यूचर ऑप्शन की सहायता से अगर आपने मिड कैप में कोई स्टॉक्स ले रखे हैं तो उनको आप हेज भी कर पाएंगे। तो इन सब चीज़ों का फ़ायदा उठाएं। NSE का ये बहुत ही अच्छा कदम है जो उसने एक ये Nifty select mid cap index शुरू कर रहा है और हम NSE को धन्यवाद देना चाहेंगे कि उसने मिड कैप इंडेक्स की तरफ भी ध्यान दिया, mid cap stocks की तरफ, और हमें ये Nifty select mid cap index में भी ट्रेडिंग करने की सुविधा प्रदान कर रहा है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखिए। और तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, और पूरे Alice Blue की टर्म से मैं आप सबका धन्यवाद करता हूं और मैं आशा करता हूं कि आप सब Nifty mid cap select index में 24 जनवरी से हमारे साथ में ट्रेड करेंगे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।